नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel education with Dil Mohammad में। साथियों, आज हम शारीरिक शिक्षा खेल प्रशिक्षण से sports training पार्ट फाइव से कुछ क्वेश्चन रिवीजन करवाऊंगा। साथियों, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, और लगभग लगभग सभी एग्जामों में आए हुए क्वेश्चन है साथियों। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और अपनी जो है तैयारी को जो है जारी रखें। साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि मैंने अपने चैनल पे जो है खेल प्रशिक्षण से चार वीडियो अपलोड कर दिया हूँ। तो साथियों, आप हमारे प्ले लिस्ट में जा कर के और उस वीडियो को देख सकते हैं। और साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं वीडियो। तो साथियों, क्वेश्चन है, शटल रन से परखी जाती है। तो शटल रन किससे परखी जाती है? तो ए ऑप्शन है विस्फोट शक्ति, और बी ऑप्शन है गति सहनशीलता, और सी ऑप्शन है धावन कौशल, और डी ऑप्शन है स्फूर्ति। UPTGT 2004 का आया हुआ क्वेश्चन है साथियों। तो इसमें जो है साथियों राइट आंसर हो जाएगा डी स्फूर्ति। तो डी ऑप्शन इसका राइट है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आंतरिक प्रशिक्षण में विकसित किया जाता है। तो आंतरिक प्रशिक्षण में क्या विकसित किया जाता है साथियों? UPTGT 2004 का ये क्वेश्चन है साथियों। तो ए है शक्ति, और बी है विस्फोटक शक्ति, और सी है सहनशीलता, और डी है गति सहन शक्ति। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, गति सहन शक्ति। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थकान की अवस्था में किसी प्रतिरोध के साथ या प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। तो ए ऑप्शन है विस्फोटक शक्ति, बी है अधिकतम शक्ति, और सी है शक्ति सहनशीलता, और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। ये भी जो है UPTGT 2004 का क्वेश्चन है साथियों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शक्ति सहनशीलता। तो इसमें जो है सी ऑप्शन राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों। यदि कोई मांसपेशी संकुचित हो परंतु उसमें कोई गति न हो तो यह संकुचन विधि कहलाती है। यानी कोई मांसपेशी संकुचित हो और उसमें कोई गति न हो तो यह गति न हो तो यह संकुचन विधि क्या कहलाती है? आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक और उपयुक्त में से कोई नहीं। ये भी जो है UPTGT 2004 का क्वेश्चन है साथियों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आइसोमेट्रिक।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, गोनियोमीटर से मापा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, गोनियोमीटर से क्या मापा जाता है? तो ए ऑप्शन है फुर्ती और बी है ताकत और सी है गति और डी है लचीलापन। तो इसका साथियों राइट आंसर डी हो जाएगा, गोनियोमीटर से लचीलापन जो है मापा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लचीलापन फ्लेक्सिबिलिटी क्या है? तो इसमें जो है ए ऑप्शन है गतिशीलता, बी है स्वस्थ फिट और सी है सक्रिय और डी है दीर्घ आय। ये भी जो है UPTGT 2004 का क्वेश्चन है साथियों। तो इसका भी राइट आंसर जो है ए हो जाएगा, गतिशीलता। तो इसका राइट आंसर ए है, गतिशीलता। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में सामान्य धड़कन दर क्या है? तो मानव में सामान्य दर धड़कन दर क्या है? बहत्तर बार प्रति मिनट ए ऑप्शन में है, बी में बी में है साठ बार प्रति मिनट और सी में है पचास बार प्रति मिनट और डी में है चालीस बार प्रति मिनट। ये भी जो है UPTGT 2004 का क्वेश्चन है। तो साथियों आप सभी लोग जानते हैं कि बहत्तर बार प्रति मिनट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका ए ऑप्शन सही है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अध्यापन की एक विधि है। तो अध्यापन की एक विधि क्या है? तो ए ऑप्शन है कहानी लिखना, बी है लिखना और सी है प्रदर्शन और डी है खोजना। तो इसका साथियों अध्यापन एक प्रदर्शन विधि है, इसका सी ऑप्शन राइट है। तो इसका सी ऑप्शन जो है राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, शारीरिक शिक्षा अध्यापक का गुण होता है। तो अध्यापक का गुण क्या होता है? सभ्य, अच्छा निष्पादक और युवा और स्मार्ट। तो इसका राइट आंसर अच्छा निष्पादक होता है साथियों। तो इसका बी ऑप्शन राइट है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण अवधि में हमारे शरीर में कौन सा अम्ल बढ़ जाता है? तो ए ऑप्शन है एटीपी और बी ऑप्शन है लैक्टिक अम्ल और सी है एडीपी और डी ऑप्शन है न्यू न्यूक्लिक अम्ल। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, लैक्टिक एसिड यानी लैक्टिक लैक्टिक अम्ल। तो इसका जो है बी ऑप्शन है, लैक्टिक अम्ल जो है बढ़ जाता है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलों के लिए उपयोगी शिक्षण साधन क्या है? तो ए ऑप्शन है चित्र और बी है चार्ट और सी है ड्राइंग और डी है दृश्य श्रव्य साधन। तो इसका साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, दृश्य श्रव्य साधन। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, एक कोच का गुण होना चाहिए। तो ए ऑप्शन में है खुला दिमाग और बी में है आत्मविश्वास और सी में है समायोजन और डी है स्वार्थी। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाएगा बी, आत्मविश्वास। एक कोच के अंदर जो है आत्मविश्वास होना चाहिए। ये सारे क्वेश्चन 2004 के हैं साथियों। <clears throat> उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, सीटअप का उद्देश्य है। ए ऑप्शन है पेट की पेशियों की शक्ति में सुधार करना, बी है पेट की क्षेत्र की मुद्रा बेहतर करना और सी है चर्बी कम करना और डी है शरीर के भार को बनाए रखना। तो इसका साथियों सिटअप से क्या होता है, पेट की पेशियों की शक्ति में सुधार होता है। तो ये ऑप्शन इसका जो है राइट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों, लचीलापन बढ़ाने के लिए कौन सा व्यायाम जरूरी है? तो ए ऑप्शन है मुक्त हस्त व्यायाम और बी है प्रतीक्षा प्रशिक्षण और सी है बैंडिंग व्यायाम और डी है तनन व्यायाम यानी स्ट्रेचिंग। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाएगा डी, तनन व्यायाम। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शक्ति मापी जाती है। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, डायनामोमीटर से जो है शक्ति मापी जाती है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, डायनामोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों, प्रशिक्षण के दौरान थकान के आभास का कारण होता है लैक्टिक एसिड और एड्रेनालिन, कार्बन डाइऑक्साइड, उपयुक्त सभी। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाएगा ए, लैक्टिक एसिड या लैक्टिक अम्ल।
उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये UPTGT 2005 का है। यदि कोई खिलाड़ी प्रशिक्षक की देखरेख में सीखे हुए कौशलों का अभ्यास करता है तो उसे क्या कहते हैं? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। ए ऑप्शन है ट्रेनिंग, बी है कोचिंग, सी है ग्रूविंग द स्ट्रोक और डी है लर्निंग। तो इसका राइट आंसर हो जाता है साथियों सी, ग्रूविंग द स्ट्रोक. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कारक किसने किया? तो साथियों इसका जो है राइट आंसर डी हो जाएगा, विंटर बोटम। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसाइकिल साइकिल प्रशिक्षण की अवधि होती है। ए है सात दिन और बी है पंद्रह दिन और सी है इक्कीस दिन और डी है तीस दिन। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाएगा सात दिन। माइक्रोसाइकिल प्रशिक्षण जो है सात दिन का होता है। उसका जो है, इसका जो है व्याख्या है, माइक्रो चक्र तीन से बारह माह, मीसो चक्र तीन से छः सप्ताह और माइक्रो चक्र पाँच से दस दिन। तो माइक्रो चक्र जो है पाँच से दस दिन के बीच में, इसमें सात दिन का ऑप्शन है। तो ये जो है माइक्रो चक्र को साप्ताहिक प्रशिक्षण भी कहते हैं। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण के समय हृदय गति हार्ट बीट प्रति मिनट लगभग कितनी रहनी चाहिए? तो ए ऑप्शन एक सौ पच्चीस, बी है एक सौ पचास और सी एक सौ पचहत्तर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। इसकी साथियों व्याख्या देखते हैं। व्याख्या है साथियों, हृदय धड़कन हार्ट बीट हृदय के नियमित एवं क्रमिक संकुचन के दौरान प्रकुचन, सिस्टोल एवं शिथिलन डिस्टोल को हृदय की धड़कन कहते हैं। तो हृदय गति हार्ट रेट जो है प्रति मिनट हृदय की धड़कन संकुचन एवं शीतलन को हृदय गति कहते हैं। नोट, एक सामान्य व्यक्ति में हार्ट रेट बहत्तर मिनट होती है। अभ्यास के दौरान वह बढ़कर 180 प्रति मिनट तक पहुंच जाती है। तो 180 इसमें ऑप्शन है नहीं साथियों। प्रशिक्षण के दौरान जो है हार्ट बीट जो है 180 प्रति मिनट तक पहुंच जाती है। तो 180 है नहीं, इसलिए डी ऑप्शन इसमें सही है, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों ये कुछ क्वेश्चन थे जो है खेल प्रशिक्षण से, जिसको मैंने आप लोगों के सामने जो है रिवीजन करवाया। तो साथियों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और साथियों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। और यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसी के साथ जो है जय हिंद, जय।